हेलो, तो क्या हाल चाल है सब लोगों के। स्वागत है आपका Only selection World में। और जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि जितने भी कोड्स में schedules हैं उन सबको कंपाइल करके मैं एक वीडियो में आपको दे दूंगा, जिससे आप लास्ट टाइम उसको जाते हुए आराम से रिवाइज कर सकें बहुत ही जल्दी से। लेकिन थोड़ा टाइम इसलिए लगा उस वीडियो में क्योंकि मैंने कोड्स के साथ में जो इम्पोर्टेंट एक्ट्स हैं पुराने उनको भी कंबाइन कर दिया है, तो ऑल इन वन एक वीडियो हो गई है आपके लिए, जिसको आप बहुत संभाल के प्यार से रखिएगा इसके वीडियो और pdf को, क्योंकि लास्ट टाइम जाते हुए आप एक नज़र में इसको रिवाइज कर सकते हैं दो से तीन मिनट में। और दो से तीन क्वेश्चन मीन्स एक से दो क्वेश्चन तो मिनिमम दो क्वेश्चन तो यहाँ से आते ही हैं, क्योंकि जो अकाउंटिंग में भी जो एक्ट पूछा जाता है companies Act 2013, उसको भी मैंने कंबाइन कर दिया है, पुराने एक्ट को भी कंबाइन कर दिया है और नए कोड्स को भी कंबाइन कर दिया है। साथ में जब आप एक साथ स्टडी करेंगे, इनको एक साथ में रखेंगे, तो आपको ये समझ में आएगा कि कौन सा एक्ट जो है वो कौन से कोड में सबस्यूम्ड है, क्योंकि जो schedules हैं वो सेम सेम से होंगे। ठीक है, शेड्यूल होते क्या हैं बेसिकली? शेड्यूल यही होते हैं कि जो ऊपर बताया जाता है उसमें जो चीजें ज्यादा स्पेसिफाई करनी होती हैं, जैसे एग्रीगेटर्स स्पेसिफाई करना सोशल सिक्योरिटी में, ठीक है, सो स्टैंडिंग ऑर्डर्स में कौन से मैटर आएंगे ये स्पेसिफाई करना है इंडस्ट्रियल रिलेशन में, तो वही सब नीचे लिखा जाता है, वही शेड्यूल होते हैं। तो उससे आपको काफी सारा आइडिया होगा कि वो कोड या एक्ट क्या कह रहा है, किस बारे में है और कौन से कोड में ये सबस्यूम्ड है। ठीक है, तो ये सारी काफी सारी इंफॉर्मेशन रिवीजन के लिए आपको यहाँ से मिलेगी। और एक मैराथन सेशन के लिए आप इंडस्ट्रियल रिलेशन और सोशल सिक्योरिटी के लिए मुझे बोल रहे थे, तो वो भी नेक्स्ट वीक में आ जाएगा, ठीक है, मंडे या ट्यूसडे तक, जिसमें पूरा वो कितने भी घंटे का हो सकता है, हो सकता है पांच घंटे छह घंटे का भी हो जाए, लेकिन उसमें पूरा आपका industrial relation theory part excluding act, सिर्फ एक्ट्स और कोड्स को हटा के बाकी पूरा थ्योरी पार्ट, चाहे वो सोशल सिक्योरिटी का हो चाहे इंडस्ट्रियल रिलेशन का हो, जितना भी लोगों ने जो भी डेफिनेशन दी है, जितनी भी थ्योरीज आती हैं, जो भी सब कुछ होता है, यहाँ तक कि उसमें जो अकाउंटिंग में companies Act 2013 में जो अमेंडमेंट भी हुए हैं, मीन्स पूरा उसमें कवर हो जाएगा, सिर्फ एक्ट वाले पार्ट को छोड़ के पूरा थ्योरी पार्ट सोशल सिक्योरिटी और इंडस्ट्रियल रिलेशन का पूरा कवर हो जाएगा। ठीक है, तो वो वीडियो आ जाएगा। फ्रेजल वर्ब का जितना बचा हुआ पार्ट है 130 प्लस के आसपास, वो पूरा एक साथ आ जाएगा। करंट अफेयर्स पूरे हो जाएंगे आपके, और अकाउंटिंग प्रिंसिपल की एक क्लास आज रात को, एक क्लास और एक क्लास कल रात को, मतलब ट्वेल्थ के जो दो पार्ट बचे हुए हैं वो भी हो जाएंगे, और बाकी जो पोर्शन बचेगा ग्रेजुएशन का उसको मैं कंपाइल करके नेक्स्ट वीक में वो भी एक ही वीडियो में हो जाएगा। तो वो मैंने आपसे कहा था कि इसी वीक हो जाएगा, लेकिन वो भी नेक्स्ट वीक होगा। तो नेक्स्ट वीक में आपकी अकाउंटिंग कंप्लीट हो जाएगी, इंडस्ट्रियल रिलेशन का theory part, industrial relation social security का थ्योरी पार्ट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, करंट अफेयर्स पूरा कंप्लीट हो जाएगा और English में फ्रेजल वर्ब। तो ये चार जो बड़े बड़े टॉपिक हैं जिनसे आपको डर लगता है, करंट अफेयर्स और इंडस्ट्रियल रिलेशन और आपका अकाउंटिंग और फ्रेजल वर्ब, ये चारों आपके कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट जो पोर्शन है उस पर मूव कर सकते हैं। जैसे ओनली एक्ट्स जो बचेंगे, एक्ट्स और कोड्स, उनकी एक कंबाइंड क्लास कर ली, ठीक है, वो पूरे आपके क्लियर हो जाएंगे। हिस्ट्री, साइंस मीन्स जिसका भी फिर आप बोलेंगे तो उस तरीके से एक एक क्लास करके उसको कवर किया जा सकता है। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि नेक्स्ट वीक तक आपका बहुत कुछ यहाँ से जो मेन मेन पोर्शन है, मेन मेन जो डर वाला पोर्शन है जिसमें फियर वाली सिचुएशन है, वो सारा नेक्स्ट वीक तक आपका Only selection World की तरफ से खत्म हो जाएगा। फिर आप उसको देख लीजिए जैसा भी आपको करना है, ठीक है, रिवाइज कीजिए, नोट्स बनाइए, जो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, जैसा मैंने आपको बोला ध्यान से इसको पूरा देखिएगा, क्योंकि इससे आपको देखने के बाद में काफी सारी चीजें क्लियर होंगी, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट जो फर्स्ट है हमारा I R code 2020। अब I R code 2020 में आपको पता है कौन कौन से एक्ट जो है वो सबस्यूम्ड है। स्टैंडिंग ऑर्डर्स एक्ट है और इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट है और ट्रेड यूनियन एक्ट है। तो वही शेड्यूल यहाँ पे आपको नजर आएंगे, जैसे matters to be provided in standing orders under this code, ये है फर्स्ट नंबर शेड्यूल जो आपको स्टैंडिंग ऑर्डर में ही मिलेगा। इसके बाद है अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस जो आपको इंडस्ट्रियल रिलेशन के एक्ट में ही मिलेगा। और इसके बाद है conditions of service for change, conditions of service for change of which notice to be given, ये भी आपको मिलेगा स्टैंडिंग ऑर्डर्स के एक्ट में। तो यहाँ से आपको काफी कुछ क्लियर होगा कि कौन सा जो एक्ट है वो कौन से कोड में सबस्यूम्ड है, प्लस वो क्या कहता है। तो ये दोनों चीजें यहाँ से आपकी क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट है एसएस कोड। तो ये जो सोशल सिक्योरिटी कोड है इसमें सात शेड्यूल हैं, जबकि जो ओएसएच कोड है उसमें सिर्फ तीन शेड्यूल हैं। अगर हम देखें टर्म्स में जो सबस्यूम्ड एक्ट्स हैं तो उस हिसाब से ओएसएच कोड बड़ा है, क्योंकि यहाँ पे तेरह कोड सबस्यूम्ड हैं, जबकि जो सोशल सिक्योरिटी है यहाँ पे ओनली नौ कोड सबस्यूम्ड है। लेकिन इस तरीके से आप याद मत रखना कि ज्यादा कोड सबस्यूम्ड है तो ज्यादा ज्यादा शेड्यूल होंगे, शेड्यूल कम है, ठीक है। एसएस कोड में सिर्फ नौ एक्ट सबस्यूम्ड है लेकिन शेड्यूल है सात, ओएसएच कोड में सबस्यूम्ड है तेरह एक्ट्स लेकिन शेड्यूल है तीन, ठीक है। तो एसएस कोड में क्योंकि काफी जो इंपॉर्टेंट हैं सोशल सिक्योरिटी वाले, जैसे कंपनसेशन है, ईएसआईसी है, ईपीएफ है, maternity benefit, gratuity, construction worker, unorganised worker, employee exchanges, तो ये सारे जो इंपॉर्टेंट एक्ट आते हैं इसीलिए यहाँ पे ज्यादा शेड्यूल है। और जो शेड्यूल इनमें होंगे मींस ईएसआईसी में, प्रोविडेंट फंड में, मैटरनिटी बेनिफिट में, वही सब आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट तो है एप्लीकेबिलिटी, क्योंकि इसमें इतने इंपॉर्टेंट जो एक्ट्स हैं वो कब कब लागू होंगे, ठीक है। जैसे ईएसआईसी को 10 मिनिमम रिक्वायरमेंट चाहिए होती है, प्रोविडेंट फंड को 20 मिनिमम रिक्वायरमेंट चाहिए होती है, मैटरनिटी बेनिफिट की अलग है, ठीक है। तो इस तरीके से सबकी अलग-अलग रिक्वायरमेंट है, कंपनसेशन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो जो अलग-अलग एक्ट हैं ये कब कब लागू होंगे इस कोड के तहत, कितने मिनिमम रिक्वायरमेंट पे लागू होंगे, उसके लिए है शेड्यूल आपका 1, ठीक है। सेकंड है list of persons who are employee within the meaning of third proviso to clause 26 of section 2, यानी जो इसमें सेक्शन 2 है उसके क्लॉज 26 में जो लिस्ट ऑफ पर्संस है, यानी जो एम्प्लॉइज कहलाएँगे उनकी लिस्ट जो है वो सेकंड शेड्यूल में है। थर्ड है लिस्ट ऑफ ऑक्यूपेशनल डिजीजेस, ठीक है, लिस्ट ऑफ ऑक्यूपेशनल डिजीज ये है schedule 3। List of injuries deemed to result in permanent total partial disablement, ये जो शेड्यूल है ये आपको एज इट इज मिलेगा ईएसआईसी में, एज इट इज मिलेगा कंपनसेशन में, क्योंकि उसी से रिलेटेड बात है, इसीलिए यहाँ भी है, क्योंकि वो दोनों इसी में आते हैं, ईएसआईसी और कंपनसेशन। इसके बाद है matters that may be provided for in the schemes, ठीक है, ये भी आपको मिलेगा आगे। और इसके बाद है factors for working out lump sum equivalent of compensation amount permanent disablement and death, ये भी आपको मिलेगा कंपनसेशन एक्ट में, क्योंकि ये इसी में सबस्यूम्ड है, इसलिए यहाँ भी आपको मिल रहा है factors for working out lump sum equivalent of compensation amount permanent total disablement और डेथ, ठीक है। इसके बाद है classification of aggregators. Classification of aggregators से क्या ध्यान आएगा आपको कि सोशल सिक्योरिटी फंड एक बनाया गया है इस कोड के तहत, जिसमें एग्रीगेटर्स भी कर सकते हैं योगदान, ठीक है। और ये होते क्या हैं एग्रीगेटर्स, जैसे ओला उबेर वगैरह है, तो वहाँ पे जो ओला उबेर है मीन्स जो एग्रीगेटर हैं, जो दो लोगों को पास में ला रहे हैं, आपको कैब बुक करनी है और एक कार वाले को, या फिर आपको खाना खाना है और एक रेस्टोरेंट वाले को, तो जो एग्रीगेट एक तरीके से करते हैं, जो ऑनलाइन वाले हैं, इनको बोला जाता है, और ये भी उसमें योगदान दे सकते हैं। कितना दे सकते हैं वो इस कोड में, तो इस तरीके से आपको याद हो जाएगा कि एग्रीगेटर्स अगर सोशल सिक्योरिटी कोड में आता है, इसका मतलब सोशल सिक्योरिटी फंड जो है वो एसएस कोड में ही बनाया गया है, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट ओएसएच कोड, ठीक है। तो ओएसएच कोड यानी occupational safety health and working conditions code जो है, इसमें देखिए क्या है, तीन ही शेड्यूल है, जैसा मैंने आपको पहले ही बताया कि इसमें नंबर ऑफ एक्ट सबस्यूम ज्यादा है, लेकिन वो इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। Beedi cigar worker, motor transport, sales promotion employee, working journalist, ठीक है, construction worker, dock worker, plantation, mines, factories, means इसमें वेराइटी ज्यादा है लेकिन शेड्यूल कम है, ठीक है। तो list of industries involving hazardous process जो फैक्ट्रीज एक्ट में मिलेगा वो आपको यहाँ भी मिलेगा। List of matters, list of notifiable diseases, ठीक है, तो जो फैक्ट्री एक्ट में आपको मिलेगा आगे वो आपको यहाँ भी मिल रहा है क्योंकि फैक्ट्रीज एक्ट इसी में आता है, ठीक है। तो कोड तो आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे। इसके बाद है companies Act 2013, ये सबसे इंपॉर्टेंट एक्ट है अकाउंटिंग के हिसाब से, ठीक है, इसलिए इसको बहुत संभाल के रखिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आता है। पिछली बार शेड्यूल 3 से पूछा गया था balance sheet and statement of profit and loss, जो आपको दिखाई दे रहा है कि ये जो है वो कौन से शेड्यूल से दिया जाता है companies Act के, ठीक है। तो ये आपको पिछली बार पूछा गया था, आंसर था शेड्यूल 3, इस बार हो सकता है इनमें से कुछ और पूछा जाए, तो इसके शेड्यूल आप ध्यान रखें क्योंकि अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स में सिर्फ एक ही एक्ट है जिसके शेड्यूल से क्वेश्चन आता है, ठीक है। और कुछ बचता है तो पार्टनरशिप एक्ट 1932 है, लेकिन वो आप जब पार्टनरशिप का चैप्टर पढ़ेंगे तो वहां पे पूरा क्लियर हो जाता है, ठीक है। Companies Act ही है जिसकी इंफॉर्मेशन ज्यादा वहां पे नहीं है, लेकिन इससे क्वेश्चन आता है, तो इसके शेड्यूल मैंने आपको यहाँ दे दिए हैं। मेमोरेंडम एंड आर्टिकल आता है शेड्यूल 1 में, सेकंड है डेप्रिसिएशन, थर्ड है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, फोर्थ है code of independent directors, fifth है managing director, whole time director या मैनेजर, सिक्स्थ है मीन्स उनका अपॉइंटमेंट, मैनेजिंग डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट हो, होल टाइम डायरेक्टर का हो या मैनेजर का हो, वो अपॉइंटमेंट आता है शेड्यूल 5 में। इसके बाद है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स, ये आता है 6 में। उसके बाद है 7 कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, सीएसआर। अब जो 2019 में चेंज हुआ है इस एक्ट में, उसमें सीएसआर भी अगर आप नहीं भरते हो, सीएसआर क्या होता है, आपके प्रॉफिट का आपको 2% हिस्सा जो है वो किसी अच्छे काम में लगाना होता है, जैसे ताजमहल की सफाई करवा दी आपने, कहीं रेलवे स्टेशन में बेंचें लगवा दी या कुछ भी ऐसा करवा दिया, तो इसको कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बोला जाता है। इसमें आप सीएसआर के तहत जो 2% हिस्सा है वो दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो, इस पे भी अब ये भी ऑफेंस की श्रेणी में है, अगर आपने नहीं दिया तो आपको बताना होगा कि क्यों नहीं दिया, कब देंगे, ठीक है। तो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत जो अमेंडमेंट हुआ है उसको मैं कवर करूंगा। थ्योरी पार्ट जो आपसे बोल रहा हूँ, मैराथन सेशन जो इंडस्ट्रियल रिलेशन सोशल सिक्योरिटी का कंबाइंड रहेगा, उसी में मैं जो 2013 के एक्ट में जो चेंज हुए हैं उसको कवर करूंगा। अभी आप इतना ध्यान रखिए, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ऑफेंस बनाया गया है, मीन्स इसको ना भरना भी ऑफेंस बनाया गया है अमेंडमेंट में, ठीक है।
तो ये आता है शेड्यूल सेवन में। Appointment of managing director, whole time director, manager schedule five, code of independent director schedule four, depreciation schedule two, infrastructure project schedule six. ठीक है, तो जो नंबर यहाँ पे लिखे हुए हैं सीरियल नंबर, वही आपके क्या है, शेड्यूल नंबर है। इसके बाद है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947। तो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 ये सबसे इंपॉर्टेंट एक्ट है और इससे जो कोड बना है वो सबसे इंपॉर्टेंट कोड है। ये क्यों हमेशा सबसे इंपॉर्टेंट का क्राउन इसके पास रहता है, क्योंकि इसमें आती है स्ट्राइक। ठीक है, कि स्ट्राइक किस तरीके से की जाएगी। और देखिए यहाँ पर नीचे अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस लिखा हुआ है, तो अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस हमको वहां भी मिला था। ठीक है, तो अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस भी इसी में आती हैं। और फर्स्ट इसका यह है industries which may be declare to public utility services. ये पहले से शेड्यूल वन में इसके क्या आता है, पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज किन को डिक्लेयर किया जा सकता है। जैसा कि अभी बैंकिंग को छह महीने के लिए पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज डिक्लेयर किया गया। ठीक है, तो वो सब इसमें आता है किसको डिक्लेयर किया जा सकता है टाइम आने पे। Matters within the jurisdiction of labour courts, ये आता है सेकंड शेड्यूल में। थर्ड शेड्यूल में इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल के लिए, क्योंकि ये कोर्ट, लेबर कोर्ट्स आएगा यहाँ पे। ठीक है, तो लेबर कोर्ट्स, तो लेबर कोर्ट्स और ज्यूरिसडिक्शन, लेबर कोर्ट्स के ज्यूरिसडिक्शन में क्या आएगा और इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल के ज्यूरिसडिक्शन में क्या आएगा, ये यहाँ पे है, क्योंकि ये जो है लेबर कोर्ट और इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल इसी में आते हैं। ठीक है, तो क्योंकि इसी में आते हैं इसलिए इनके ज्यूरिसडिक्शन में क्या आएगा वो इनके शेड्यूल में है। Conditions of service for change of which notice to be given, कौन सी सर्विस कंडीशंस में चेंज के लिए नोटिस देना है, ये भी आपको यहाँ पे मिलेगा जो आपको आईआर कोड में मिला था और स्टैंडिंग ऑर्डर्स में मिलेगा। और अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस भी यहाँ पे आपको मिलेगा। तो स्ट्राइक जो है इससे डिसाइड होती है और इसमें जो जो भी चीजें, जैसे फर्स्ट शेड्यूल है कि स्ट्राइक में क्या क्या चेंजेस हुए हैं, स्टैंडिंग ऑर्डर में क्या क्या चेंजेस हुए हैं, सारे आपको ध्यान रखना है। और फर्स्ट शेड्यूल में जैसे लिखा हुआ है कि पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज कौन सी कब मतलब टाइम आने पे की जा सकती है यूटिलिटी में। तो जैसे मैंने आपको एग्जांपल के तौर पर बताया, अभी बैंकिंग सर्विसेज को छह महीने के लिए किया गया, तो जितने भी ऐसे काम थे जो कहा जाता था कि टाइम आने पे कोरोना वो सारे टाइम ले आया है, तो अब सारे लाइव एग्जाम्पल आपको मिलते हैं। ठीक है, इसके बाद है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के बाद में आता है स्टैंडिंग ऑर्डर्स एक्ट। तो स्टैंडिंग ऑर्डर्स में matters to be provided in standing orders under this act, एक ही शेड्यूल है कि कौन से मैटर्स आएंगे स्टैंडिंग ऑर्डर्स को प्रोवाइड करने के लिए। ठीक है, कौन से मैटर केस में करना पड़ेगा। इसके साथ, इसके एक्ट के साथ ही सेंट्रल रूल्स इसके आए थे जो उतने ही इंपॉर्टेंट हैं। तो उसके शेड्यूल में क्या है, model standing orders for establishment not in coal mines, in coal mines and applicable to all industries. तो वन, वन ए और वन बी इसके शेड्यूल में क्या है, एक में कोल माइंस नहीं, एक में कोल माइंस और एक में ऑल इंडस्ट्रीज। तो मॉडल स्टैंडिंग ऑर्डर किस तरह बनाना है ये इसके शेड्यूल में है। इसके बाद जो सेकंड शेड्यूल है उसमें है फॉर्म वन टू सिक्स। ठीक है, तो इस तरीके से ये स्टैंडिंग ऑर्डर्स एक्ट है। इसके बाद है फैक्ट्रीज एक्ट।
अब मैं आपको एक चीज बता दूं कि सब में आ, सारे शेड्यूल हर एक कोड के लिए, एक्ट के लिए आपको नहीं मिलेंगे, क्योंकि सबके लिए शेड्यूल होते नहीं है, ठीक है। तो जिसके लिए है वही मिलेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट कौन से हैं जो सुधांशु सर ने भी दस बताए हैं, ठीक है, वही वाले आपको करने हैं। अब उसमें क्योंकि शेड्यूल नहीं है किसी में, जैसे मैटरनिटी बेनिफिट में, ग्रेचुइटी में, ठीक है, इसीलिए वो यहाँ पे आपको नहीं दिखाई देंगे, लेकिन वो इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, और उनका भी आपको ओवरव्यू लेना है, और जो डिफरेंसेस हैं न्यू कोड से वो ध्यान रखना है। जैसे कोड ऑन वेजेस में नहीं है तो वो नहीं दिख रहा है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि जो यहाँ है सिर्फ वही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए फैक्ट्रीज एक्ट 1948 में list of industries involving hazardous process, क्योंकि फैक्ट्रीज एक्ट है तो सब बताएगा ये कौन सी इंडस्ट्री है जो हैजार्डस प्रोसेस इन्वॉल्व करती हैं। ये आ गया फर्स्ट। सेकंड है permissible levels of certain chemical substances in work environment. Work environment में कौन से जो केमिकल सब्सटेंस है जिनका परमिसिबल लेवल है, ठीक है, वो आएगा। थर्ड है लिस्ट ऑफ नोटिफाइबल डिजीजेस, ठीक है, नोटिफाइबल डिजीज कौन सी है, थर्ड शेड्यूल, कितना लेवल परमिसिबल है किसी केमिकल सब्सटेंसेस का, schedule two, list of industries involving hazardous process schedule one, ठीक है। इसके बाद है ईएसआईसी, तो ईएसआई एक्ट में क्या है, इसका फर्स्ट शेड्यूल ओमिट कर दिया गया है 1989 में जो अमेंडमेंट हुए उसके थ्रू। सेकंड है list of injuries deemed to result in permanent total partial disablement, जैसा कि मैंने आपको बताया था इसके एक्ट में सोशल सिक्योरिटी के कोड में आपको बताया था कि ये list of injuries deemed to result in permanent total partial disablement ये ईएसआईसी में भी आएगा और ये कंपनसेशन में भी आएगा, तो वैसा ही यहाँ पे लिखा हुआ है, क्योंकि ये भी कंपनसेशन देने का काम करता है, जहां पे ये लागू नहीं होता है सिर्फ वहीं पे कंपनसेशन एक्ट लागू होता है। तो ये सब चीजें आपको इस तरीके से शेड्यूल से ध्यान रखनी है, ठीक है, क्योंकि इसमें दस लोगों की लिमिट है और उसमें कोई लिमिट नहीं है, तो जहां दस से नीचे अगर जो ऑर्गेनाइजेशन बचते हैं वहां पर कंपनसेशन एक्ट लागू होता है, ठीक है। लिस्ट ऑफ ऑक्यूपेशनल डिजीजेस भी इसमें आता है। इसके बाद है पेमेंट ऑफ बोनस, तो बाकी जो है payment of wages, equal remuneration और मिनिमम वेजेस <coughs> जो कोड ऑन वेजेस में आते हैं उनमें शेड्यूल नहीं है, इसलिए पेमेंट ऑफ बोनस एक्ट यहाँ पे आपको सिर्फ दिखाई दे रहा है। इसके भी दो पहले जो शेड्यूल हैं वो कंप्यूटेशन ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट है। अब कंप्यूटेशन ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट क्यों करना पड़ता है, क्योंकि आपको क्या करना है, आपको बोनस देना है, उसके लिए आपको ग्रॉस प्रॉफिट कैलकुलेट करना पड़ता है, वो अलग अलग सालों के लिए अलग अलग होता है, इसलिए दो शेड्यूल है और इसमें भी अमेंड करके जो थर्ड शेड्यूल था उसको सेकंड शेड्यूल बना दिया गया है। तो ये दोनों आपको दिखाई दे रहे हैं कंप्यूटेशन ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट। इसके बाद है third further sums to be deducted, जो सम और काटने हैं, और फोर्थ है कैलकुलेशन ऑफ बोनस।
बोनस की कैलकुलेशन आपको करनी है, ठीक है। तो पेमेंट ऑफ बोनस एक्ट के शेड्यूल हैं। इसके बाद है ईपीएफ। ईपीएफ क्योंकि ईपीएफओ के लिए ही आप तैयारी कर रहे हो तो बिल्कुल पूछा जा सकता है, अगर रिटर्न में नहीं तो इंटरव्यू में पूछा जा सकता है, कहीं भी पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। तो नेम ऑफ इंडस्ट्रीज कौन सी पर लागू होगा, वो ऑप्शन, अ, मतलब शेड्यूल वन है। सेकंड है matters for which may be made in scheme. अब इसमें ध्यान रखिए इसका पूरा नाम है employees provident fund and miscellaneous provisions act, क्योंकि इसमें तीन स्कीम आती हैं, एक प्रोविडेंट फंड स्कीम है, एक पेंशन स्कीम है और एक employee deposit linked insurance scheme है। क्योंकि ये तीनों इसमें आती हैं इसलिए तीनों के लिए अलग-अलग शेड्यूल है। Matters for which provision may be made in scheme, second है पेंशन स्कीम और थर्ड है वो <clears throat> डिपॉजिट लिंक्ड इंश्योरेंस स्कीम। तो ये तीनों ही स्कीम इसमें आती हैं, इसलिए तीनों ही यहाँ पे शेड्यूल में है। और फर्स्ट है नेम ऑफ इंडस्ट्रीज। इसके बाद में है workman compensation act. Workman compensation act मैंने आपको बताया कि जहां ईएसआई नहीं लगेगा वहां ही लगेगा। इसका फर्स्ट शेड्यूल वही है जो आपको मिला सोशल सिक्योरिटी कोड में, उसके बाद में आपको मिला कहाँ पे, ईएसआई में। वही है list of injuries deemed to result in permanent total partial disablement, ठीक है। इसके बाद है second list of person who subject to the provision of section 21D are included in the definition of employees, यानी इसके मुताबिक जो डेफिनेशन ऑफ एम्प्लॉइज में आएगा वो है सेकंड शेड्यूल। थर्ड है लिस्ट ऑफ ऑक्यूपेशनल डिसीजेस, ठीक है, तो लिस्ट ऑफ ऑक्यूपेशनल डिजीज ये यहाँ पे आएगा। फोर्थ है factors for working out lump sum equivalent of compensation amount in case of permanent disability and death. तो जैसा कंपनसेशन देना ही आपको होता है, इसलिए लमसम इक्विवेलेंट कंपनसेशन निकालना ये इस शेड्यूल में आएगा ही, मीन्स ये शेड्यूल इसमें होना ही चाहिए कि किस तरीके से आप कैलकुलेट करेंगे कंपनसेशन को, ठीक है। तो ये सारे <clears throat> शेड्यूल आपने देखे। अब उन एक्ट्स के मैं नाम बता दूं आपको जो इंपॉर्टेंट हैं लेकिन यहाँ पे नहीं है क्योंकि उनमें शेड्यूल नहीं है, ठीक है। तो कोड्स में तो आपको पता है कोड ऑन वेजेस, ठीक है, और कौन से, अ, पुराने एक्ट जो हैं वो इंपॉर्टेंट हैं, ट्रेड यूनियन एक्ट 1926, ठीक है, वो यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा है। कॉन्ट्रैक्ट लेबर्स एक्ट, उसके बाद में payment of wages, minimum wages, equal remuneration आपको यहाँ नहीं दिख रहा है। इसके बाद में है ग्रेचुइटी और मैटरनिटी बेनिफिट, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इनको भी आपको पुराने से डिफरेंसेस और ओवरव्यू याद करने हैं। अब इसमें इंपॉर्टेंट होता है कि जब आप कोई पुराना एक्ट पढ़ रहे हैं तो साथ में नए कोड को लेके पढ़ें या नया कोड पढ़ रहे हैं तो साथ में पुराने एक्ट को लेके पढ़ें। ये जो साथ में लेके पढ़ने से आपको क्या होगा, आपको पता लग जाएगा कि क्या डिफरेंसेस हैं और वही मेन है, वही पूछे जाएंगे या वही पूछे जाने की संभावना है कि क्या इनमें डिफरेंसेस है, क्या बदला है, ठीक है। तो वो अगर आप नए कोड के साथ पुराने सारे कोड देख लेंगे तो आपको फिर कुछ पढ़ना ही नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगर करें तो बहुत आसान है। और थ्योरी पार्ट के बाद में फिर मैं एक एक्ट का भी आपको पूरा करा दूंगा। वैसे कोड्स और एक्ट सबके वीडियो पड़े हुए हैं, ठीक है, वो भी आप देख सकते हैं तब तक के लिए। तो चलिए, जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और इसको बहुत संभाल के रखिएगा वीडियो को, pdf आपको मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप पे, ठीक है, उसको भी संभाल के रखिएगा लास्ट टाइम रिवीजन के लिए।
बेस्ट है ये, रामबाण है, ठीक है। तो चलिए, जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। गुड इवनिंग, गुड बाय, जय हिंद।